मछली के साथ दूध पीने से हो सकते हैं सफ़ेद दाग। आपने ऐसा भी सुना होगा कि मछली खाने के तुरंत बाद अगर हम दूध पी लेते हैं तो सफ़ेद दाग हो जाते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि ये सफ़ेद दाग होते हैं या नहीं, क्योंकि ये आप सुनते आ रहे हैं, आपको इसका अंदाज़ा नहीं कि ये प्रैक्टिकल में होता भी है या नहीं। बस आपके पेरेंट्स ने आपको बता दिया और आपने इस बात को मान लिया। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, सफ़ेद दाग ऐसे नहीं होते। और अगर किसी को मछली के साथ दूध पीने के बाद सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम होती है तो वो ल्यूकोडर्मा और vitiligo की प्रॉब्लम नहीं होती, वो एक एलर्जी हो सकती है, वो सौ लोगों में से एक इंसान को हो सकती है। अब हमें ये समझना होगा कि ये एलर्जी तो हो सकती है, लेकिन ये सफ़ेद दाग कैसे होते हैं, क्योंकि जो vitiligo की प्रॉब्लम है वो इस तरीके से कभी नहीं हो सकती कि अगर आप कुछ खाएंगे उसकी वजह से आपको एलर्जी हो जाएगी, नहीं। लेकिन अगर आपको vitiligo की प्रॉब्लम है और जब आप मछली के साथ दूध पीते हैं तब आपकी vitiligo की प्रॉब्लम इंक्रीज जरूर हो सकती है, लेकिन vitiligo की प्रॉब्लम अगर आप मछली के साथ दूध पीते हैं तो उससे नहीं हो सकती। अब हम समझ लेते हैं vitiligo है क्या, यानी सफेद दाग क्या है। तो सफेद दाग की प्रॉब्लम जब जनरेट होती है जब आपके शरीर का इम्यून सिस्टम ही आपके शरीर के एक्टिव सेल्स को डिस्ट्रॉय करने लग जाता है। अब एक्टिव सेल्स को डिस्ट्रॉय करता है तो ये autoimmune disorder तो है। अब ये इस बात पर डिपेंड करता है कि ये autoimmune disorder आपके किन सेल्स को डिस्ट्रॉय कर रहा है। अब vitiligo की प्रॉब्लम में क्या होता है, जो आपके शरीर में melanocytes नाम के सेल होते हैं जो आपका इम्यून सिस्टम बना रहा है, उनको डिस्ट्रॉय करने लग जाता है। आपका इम्यून सिस्टम ही कुछ ऐसे कण उत्पन्न कर लेता है या बना लेता है जो आपके melanocytes को डिस्ट्रॉय करने लगता है। अब आप इसको एक एग्जाम्पल से समझिए, जैसे कि आप दो दोस्त हैं, आप में बहुत अच्छी दोस्ती है। अब आपके दोस्त, आप दोनों दोस्तों के बीच में अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, जो दोस्त एक साथ किसी काम को करने के लिए निकलते हैं लेकिन अब उनमें लड़ाई हो जाती है, तो वो एक दूसरे का नुकसान करने लग जाते हैं। और यही आपके शरीर में हो रहा होता है, जो आपका autoimmune disorder होता है, यानी आपका जो इम्यून सिस्टम है autoimmune disorder की वजह से, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपके शरीर के जो एक्टिव सेल्स हैं उनको डिस्ट्रॉय करने लगता है और इसी वजह से आपको vitiligo की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। जब आपके शरीर में melanin का प्रोडक्शन कम होगा तो आपके शरीर में जो स्किन का कलर है वो सेम बरकरार नहीं रह पाएगा। जहां भी आपके शरीर में ये पिगमेंट डिस्टर्ब हो जाती है, आप देखेंगे आपके शरीर में वाइट कलर के चकत्ते दिखने लग जाते हैं। अब ये आपके हाथों, पैरों, आंखों, सर, यानी जब आपके सर पर होते हैं तो आपके बाल भी इसमें सफ़ेद हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम आप फेस करेंगे अगर आप vitiligo के पेशेंट हैं तो। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको समझ आ गया होगा कि मछली के साथ दूध पीने से कभी भी vitiligo की प्रॉब्लम नहीं हो सकती। तो अगर आप भी ऐसे किसी और मिथ को लेकर कंफ्यूज हैं तो आप कमेंट के थ्रू हमें अपना मिथ बता सकते हैं, और आपको क्वेरी है कि ये होता भी है या नहीं होता तो भी आप कमेंट के थ्रू हमसे अपना सवाल पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है और या आप हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं तो भी आप हमें कमेंट के थ्रू या नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर कर सीधा संपर्क कर सकते हैं। और अगर आप vitiligo के पेशेंट हैं तो आप अपनी फोटोज़ क्लिक कर कर हमारे व्हाट्सएप नंबर पर शेयर कर सकते हैं। हमारी डॉक्टर्स की टीम खुद आपसे कॉन्टैक्ट करेगी। Thank you for watching.